नमस्कार, आप सब लोगों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है देवभूमि उत्तराखंड के इस खास कार्यक्रम में, जिसमें कि आप आनंद उठाते हैं सभी कार्यक्रमों का अपनी बोली अपनी भाषा में दिल से। इस वीडियो में हम जानेंगे Kedarnath Dham के बारे में और उससे जुड़े इतिहास के बारे में।
हिंदू धर्म के पुराणों के अनुसार शिव भगवान ने प्रकृति के कल्याण हेतु भारतवर्ष में बारह जगहों पर ज्योतिर्लिंग के रूप में वह प्रकट हुए। उन बारह जगहों पर स्थित शिवलिंगों को ज्योतिर्लिंग के रूप में पूजा जाता है, जिनमें से एक ज्योतिर्लिंग केदारनाथ भी है। यह चार धाम एवं पंच केदारों में से एक है। पंच केदार में केदारनाथ, रुद्रनाथ, कल्पेश्वर, मध्येश्वर एवं तुंगनाथ इनमें शामिल हैं। केदारनाथ मंदिर भारत के उत्तराखंड राज्य के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। उत्तराखंड में हिमालय पर्वत की गोद में स्थित Kedarnath Dham के कपाट श्रद्धालुओं के लिए छह माह के लिए खुलते हैं और बाद में सर्दियों में भारी बर्फबारी के बाद यहां आने का रास्ता बंद हो जाता है। Kedarnath Dham में हर साल लाखों की संख्या में श्रद्धालु आते हैं। इस धाम के प्रति लोगों की अटूट श्रद्धा और विश्वास है। Kedarnath Dham मंदिर तीनों तरफ से पहाड़ों से घिरा है। एक तरफ बाईस हजार फुट ऊंचा केदारनाथ पर्वत है तो दूसरी तरफ इक्कीस हजार छह सौ फुट ऊंचा खर्चकुंड और तीसरी तरफ है बाईस हजार फुट ऊंचा भरतकुंड। न सिर्फ तीन पर्वत बल्कि पांच नदियों का संगम भी यहाँ पर माना जाता है, जिनमें की पांच नदियां मंदाकिनी, मधुगंगा, क्षीरगंगा, सरस्वती और स्वर्णगौरी इनमें शामिल हैं। इन नदियों में से कुछ को काल्पनिक माना जाता है। इस इलाके में मंदाकिनी ही साफ तौर पर दिखाई देती है। मंदाकिनी नदी का उद्गम स्थान चोरीबारी ग्लेशियर का कुंड है। मंदाकिनी के पास ही केदारनाथ मंदिर का निर्माण करवाया गया था। केदारनाथ मंदिर के निर्माण को लेकर कई बातें कही गई। इसे एक हजार वर्ष से भी ज्यादा पुराना माना जाता है। यह भी कहा जाता है कि इस मंदिर का निर्माण पांडवों के वंशज जन्मजय द्वारा करवाया गया था। ग्वालियर से मिली राजा भोज की स्तुति के अनुसार दसवीं शताब्दी में मालवा के राजा भोज ने केदारनाथ मंदिर को बनवाया था। एक प्रचलित मान्यता के अनुसार मंदिर का जीर्णोद्धार जगत गुरु आदि शंकराचार्य ने आठवीं शताब्दी में करवाया था। बत्तीस वर्ष की आयु में सन आठ सौ बीस ईस्वी में केदारनाथ के समीप उनकी मृत्यु हुई। मंदिर के पिछले भाग में जगत गुरु आदि शंकराचार्य जी की समाधि भी है। केदारनाथ मंदिर को लेकर दो कथाएं प्रसिद्ध हैं। पहली कहानी के अनुसार केदार के शिखर पर भगवान विष्णु के अवतार महातपस्वी नर और नारायण ऋषि यहाँ पर तपस्या करते थे। उनकी आराधना से खुश होकर भगवान शिव ने उन्हें दर्शन दिए और उनकी प्रार्थना के अनुसार ज्योतिर्लिंग के रूप में उसी स्थान पर सदावास करने का वचन दिया। दूसरी कहानी के अनुसार माना जाता है कि महाभारत के युद्ध को जीतने के बाद पांडवों पर भ्रातृहत्या का पाप यानी कि परिवार के सदस्यों की हत्या का पाप लगा, जिसकी वजह से पांडव इस पाप से मुक्त होना चाहते थे।
और भगवान शिव का आशीर्वाद पाना चाहते थे। भगवान शिव पांडवों के इस भ्रातृ हत्या से नाराज थे। भगवान शिव के दर्शन के लिए पांडव काशी गए, पर उन्हें भगवान शिव नहीं मिले। पांडव भगवान शिव को ढूंढते ढूंढते हिमालय तक आ पहुंचे। भगवान शिव पांडवों को दर्शन नहीं देना चाहते थे, इसलिए वे वहां से अंतर्ध्यान हुए और केदार जा बसे। दूसरी तरफ पांडव भी अपनी लगन के पक्के थे और भगवान शिव का पीछा करते करते वे भी केदार पहुंच गए। भगवान शिव ने तब बैल का रूप धारण किया और पशुओं के झुंड में जाकर मिल गए। पांडवों को इस बात का संदेह हो गया था। तभी भीम ने अपना विशालतम रूप धारण करके दोनों पहाड़ों पर अपने पैर फैला दिए। यह सब देखकर सभी गाय बैल तो भीम के पैर के नीचे से निकल गए, लेकिन शंकर जी के अवतरित बैल के रूप ने भीम के पैर के नीचे से जाने से वह तैयार नहीं हुए। भीम ने अपने बल से बैल को पकड़ा, लेकिन बैल धरती में समाने लगा। तब भीम ने बैल की पीठ का भाग पकड़ लिया। भगवान शंकर पांडवों की भक्ति और दृढ़ संकल्प को देखकर बहुत खुश हुए। उन्होंने उसी समय दर्शन देकर पांडवों को पाप से मुक्त कर दिया। उसी समय से भगवान शिव बैल की पीठ की आकृति पिंड के रूप में श्री Kedarnath में पूजे जाते हैं। ऐसा भी माना जाता है कि जब भगवान शंकर बैल के रूप में अंतर्ध्यान हुए तो उनके धड़ के ऊपर का भाग काठमांडू में प्रकट हुआ। अब वहाँ पशुपतिनाथ का प्रसिद्ध मंदिर है। शिव की भुजाएं तुंगनाथ में, मुख रुद्रनाथ में, नाभि मध्येश्वर में और जटा कल्पेश्वर में प्रकट हुई। इसलिए इन चार स्थानों सहित श्री केदारनाथ को पंच केदार कहा जाता है। यहाँ शिवजी के भव्य मंदिर बने हुए हैं। केदारनाथ मंदिर पिचासी फीट ऊंचा और एक सौ सत्तासी फीट चौड़ा है। इसकी दीवारें बारह फीट मोटी हैं और बेहद मजबूत पत्थरों से बनाई गई हैं। यह मंदिर कत्यूरी शैली के आधार पर बनाया गया है। इस शैली के द्वारा निर्मित मंदिरों के पत्थरों पर स्फटिक सिल्ट की मात्रा अधिक होती है। विश्व प्रसिद्ध केदारनाथ मंदिर तीन हजार चार सौ बासठ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह मंदिर एक छह फीट ऊंचे चौकोर चबूतरे पर बना हुआ है। यह हैरत अंगेज करने वाली बात है कि इतने भारी पत्थर को इतनी ऊंचाई पर लाकर तराश कर किस प्रकार से मंदिर बनाया गया होगा। जानकारों का मानना है कि पत्थरों को एक दूसरे से जोड़ने के लिए इंटरलॉकिंग तकनीक का इस्तेमाल किया गया होगा। यह मजबूती और तकनीक ही मंदिर को बीचों बीच खड़े रहने में कायम बनाती है। मंदिर के मुख्य भाग में मंडप और गर्भगृह के चारों तरफ प्रदक्षिणा पथ है। मंदिर के बाहर नंदी बैल वाहन के रूप में विराजमान है। श्री केदारनाथ मंदिर पर उपस्थित दिव्य पंच शीर्षभिमुखी कलश भीतर से मोटी ताम्र धातु तथा बाहर से स्वर्ण धातु का बनाया गया था, जो कि वर्तमान समय में मंदिर पर उपस्थित नहीं है, क्योंकि कुछ वर्ष पूर्व वह दिव्य कलश मनुष्य के लालच की भेंट चढ़ गया और वर्तमान में उस कलश के स्थान पर जाम्बलुकी श्रेणी का कलश स्थापित किया गया है। मंदिर के प्रांगण में द्रौपदी सहित पांच पांडवों की विशाल मूर्तियां हैं। मंदिर के गर्भगृह में नुकीली चट्टान भगवान शिव के सदाशिव रूप में पूजी जाती है। केदारनाथ मंदिर के कपाट मेष संक्रांति से पंद्रह दिन पहले खुलते हैं और अगहन संक्रांति के निकट बलराज की रात को यहाँ पूजा की जाती है। भैया दूज के दिन सुबह चार बजे श्री केदार को घृत कमल एवं कपड़ों की समाधि के साथ ही कपाट बंद हो जाते हैं। कपाट बंद होने के बाद केदारनाथ की पंचमुखी प्रतिमा को ऊखीमठ लाया जाता है। इस प्रतिमा की पूजा यहाँ रावल जी करते हैं।
जून दो हज़ार तेरह में उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में अचानक ही बाढ़ आ गई। इसके साथ ही भूस्खलन भी होने लगा, जिससे सबसे अधिक प्रभावित Kedarnath Dham हुआ। यह आपदा इतनी भयानक थी कि इसके आसपास बने होटल, धर्मशाला सब कुछ आपदा अपने साथ बहाकर ले गई, लेकिन इस ऐतिहासिक मंदिर का मुख्य हिस्सा और सदियों पुराना गुंबद सुरक्षित रहा। प्रलय के बाद भी मंदिर का उसी भव्यता के साथ खड़ा रहना किसी आश्चर्य से कम नहीं है। आज भी लोग इसे किसी चमत्कार से कम नहीं मानते। बाढ़ और भूस्खलन के बाद बड़ी बड़ी चट्टानें मंदिर के पास आने लगी और वहीं रुक गई, जो अभी तक जस की तस हैं। लेकिन उसी में से एक चट्टान भी आई जो मंदिर का कवच बन गई। इस चट्टान की वजह से मंदिर की एक ईंट को भी नुकसान नहीं पहुंचा, जिसके बाद इस चट्टान को भीमशिला का नाम दिया गया। यह चट्टान मंदिर परिक्रमा मार्ग के बिल्कुल पीछे है। केदारनाथ के पुजारी मैसूर के जंगम ब्राह्मण ही होते हैं। केदारनाथ जी का मंदिर आम दर्शनार्थियों के लिए सुबह छह बजे खुलता है। दोपहर तीन से पाँच बजे तक यहाँ विशेष पूजा होती है और उसके बाद विश्राम के लिए मंदिर बंद कर दिया जाता है और पुनः शाम को पाँच बजे भक्तों के दर्शन के लिए यह मंदिर खोला जाता है। भगवान शिव की प्रतिमा का विधिवत श्रृंगार करने के बाद साढ़े सात बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक हर रोज यहाँ पर आरती की जाती है। रात में साढ़े आठ बजे केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग का मंदिर बंद कर दिया जाता है। केदारनाथ पहुँचने के लिए रुद्रप्रयाग से गुप्तकाशी से होकर बीस किलोमीटर आगे गौरीकुंड तक का सफर तय करना पड़ता है।
अगले वीडियो में आप सब लोग देखेंगे कि हमने किस तरह से केदारनाथ में ट्रैकिंग की और किस तरह से आप लोग सावधानी पूर्वक केदारनाथ जा सकते हैं। तब तक के लिए Ashish Chamoli यानी मेरी तरफ से आप सब लोगों को नमस्ते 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 नमस्ते।